नमस्कार, मैं प्रज्ञा धर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। नेपाल में शुक्रवार रात भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। 6.4 तीव्रता वाले इस भूकंप ने नेपाल में तबाही मचा दी। समाचार एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक इस भूकंप की वजह से नेपाल में अब तक एक सौ चौवन लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि सैकड़ों लोग घायल हो गए हैं। नेपाल में एक महीने में तीसरी बार भूकंप के तेज झटके लगे हैं। नेपाल के जजरकोट जिले के लामी डांडा इलाके में इस भूकंप का केंद्र था। यहाँ बिरानवे लोगों की मौत हुई है। रुकुम जिले में बासठ लोगों की मौत की पुष्टि हुई है। इसराइल हमास के बीच चल रही जंग के बीच डाउनिंग स्ट्रीट ने बताया कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने शुक्रवार दोपहर को बताया कि प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बात की। इस दौरान दोनों नेताओं ने इसराइल और हमास संघर्ष पर चर्चा की। उन्होंने निर्दोष लोगों के जीवन की सुरक्षा पर चिंता जाहिर की। डाउनिंग स्ट्रीट के प्रवक्ता कॉल के रिडाउट ने बताया कि दोनों नेताओं ने हमास के हमले की निंदा की। दोनों नेताओं ने साफ किया कि हमास फलस्तीनी लोगों को प्रतिनिधित्व नहीं करता है। infosys के संस्थापक नारायण मूर्ति ने हफ्ते में 70 घंटे काम की नई बहस शुरू की है। इस मामले पर जहां कुछ लोग पक्ष तो कुछ विपक्ष में नजर आ रहे हैं। इस बीच भारत में एम्प्लॉयमेंट के लिहाज से अच्छी खबर सामने आई है। हाल ही में मैकिन्से हेल्थ इंस्टीट्यूट ने एम्प्लॉय वेलबींग वाले देशों के बारे में एक ग्लोबल सर्वे आयोजित किया गया था। बीएनएन ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार पता चला कि भारत दुनिया में दूसरा सबसे अच्छा कर्मचारी कल्याण वाला देश है। तुर्की अठहत्तर प्रतिशत स्कोर के साथ सबसे ऊपर है। कच्चे तेल के आयात पर भारत की निर्भरता बढ़ती जा रही है। वर्ष 2015 में आयोजित ऊर्जा संगम कार्यक्रम में वर्ष 2020 तक कच्चे तेल के आयात पर निर्भरता 10 फीसद घटाने का लक्ष्य रखा गया था, लेकिन हकीकत में आज भारत अपनी जरूरत का सतासी फीसद तक कच्चा तेल बाहर आयात करने लगा है। भारत के हाइड्रोकार्बन सेक्टर में काफी रुचि रखने वाले प्रसिद्ध उद्योगपति और वेदांता समूह के चेयरमैन अनिल अग्रवाल ने केंद्र सरकार के समक्ष कुछ प्रस्ताव रखे हैं, जिससे भारत अपने फील्डों से कच्चे तेल का उत्पादन काफी बढ़ा सकता है। इसमें एक प्रमुख सुझाव यह है कि दूसरे उद्योगों की तरह भारत में तेल खोज और शोधन के लिए पीएलआई या एक्सप्लोरेशन आधारित स्कीम की घोषणा करनी चाहिए और टैक्स बोझ को कम करना चाहिए। वर्ल्ड कप 2023 के बीच टीम इंडिया को बड़ा झटका लगा है। टीम के स्टार ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या चोट के कारण टूर्नामेंट से बाहर हो गए हैं। तेज गेंदबाज प्रसिद्ध कृष्णा उनकी जगह लेंगे। हार्दिक को बांग्लादेश के खिलाफ मैच में गेंदबाजी के दौरान चोट लगी थी। वह अपने कोटे का पूरा ओवर भी नहीं फेंक पाए थे। हार्दिक पांड्या का टूर्नामेंट से बाहर होना टीम इंडिया के लिए तगड़ा झटका है। हार्दिक टीम को बैलेंस देते हैं, वह छठे नंबर पर बल्लेबाजी करने उतरते हैं और टीम को छठे गेंदबाज का विकल्प भी देते हैं। हार्दिक के चोटिल होने के बाद सूर्य कुमार यादव को टीम में शामिल किया गया था। सुप्रीम कोर्ट में इलेक्टोरल बॉन्ड मामले पर सुनवाई का गुरुवार का तीसरा दिन था। इस दौरान वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल की तबीयत बिगड़ गई, जिसके बाद चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने सब काम छोड़कर पहले कपिल सिब्बल की तबीयत के बारे में जानकारी ली और फिर दोनों ने वरिष्ठ वकील की मदद भी की। दरअसल गुरुवार को जब पांच सदस्यों वाली संविधान पीठ इलेक्टोरल बॉन्ड मामले पर सुनवाई कर रही थी तो अचानक मुख्य न्यायाधीश ने सवाल किया कि कपिल सिब्बल कहाँ है। इस पर कपिल सिब्बल की टीम के सदस्यों ने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता को कुछ कहा तो सॉलिसिटर जनरल ने अदालत को बताया कि सिब्बल किसी निजी वजह से अदालत में नहीं है और इसका सुनवाई से कोई संबंध नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट ने आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा से कहा कि वे राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ से मिलकर बिना शर्त माफी मांगे, जिसके बाद सभापति इस आधार पर विचार कर सकते हैं कि वे एक युवा सदस्य हैं। इस तरह उनके निलंबन को खत्म करने का रास्ता निकल सकता है। राघव चड्ढा के राज्यसभा से निलंबन को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट को बताया गया कि आज प्रिविलेज कमेटी की बैठक होनी है। कोर्ट को बताया गया कि राघव चड्ढा प्रतिष्ठित सदन के सबसे कम उम्र के सदस्य हैं और वे बिना शर्त माफी मांगने के लिए तैयार हैं। अगले लोकसभा चुनाव से पहले केंद्र सरकार देश के एक दशमलव दो शून्य करोड़ गृहिणियों को साधने की तैयारी में है। इसके लिए देश भर में एक करोड़ घरों में बहुत ही कम खपत वाले पंखों और 20 लाख इलेक्ट्रिक चूल्हों का वितरण किया जाएगा। वैसे यह स्कीम सरकारी कंपनी ई ई एस एल की है, जो बिजली मंत्रालय के तहत लागू की जाएगी। गुरुवार को बिजली मंत्री आर के सिंह ने इससे जुड़े दो कार्यक्रमों के बारे में बताया, जो आम जनता को लुभाने में वैसी ही भूमिका निभा सकता है जैसे पीएम उज्ज्वला रसोई गैस योजना ने निभाई थी। इस योजना का एक मकसद यह भी है कि देश में बिजली की खपत बढ़ाई जाए, खासतौर पर जिन घरों को अभी अभी बिजली कनेक्शन दिया गया है वहां बिजली से चलने वाले पंखे व चूल्हे का प्रयोग बढ़े। सोशल मीडिया सेंसेशन उर्फी जावेद अपनी अजीब और गरीब ड्रेस की वजह से सुर्खियों में रहती है। उनके कई वीडियो और फोटोज तेजी से वायरल होते हैं। शुक्रवार को उनका एक वीडियो तेजी से वायरल हुआ, जिसमें उन्हें दो महिला पुलिस कर्मचारी पकड़कर जीप में ले जाती नजर आईं। इस वीडियो के वायरल होने के बाद कहा गया कि उर्फी को अश्लीलता फैलाने की वजह से मुंबई पुलिस की ओर से गिरफ्तार किया गया है। हालांकि उनका ये वीडियो फेक निकला। खुद मुंबई पुलिस ने इस मामले में संज्ञान लेकर इसकी पुष्टि की है। दरअसल उन्होंने ये वीडियो लोकप्रियता हासिल करने के लिए बनाया था। अब उनके इस फेक वीडियो पर एफ आई आर दर्ज की गई है। बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत ने राम मंदिर, गिर सोमनाथ मंदिर और पीएम नरेंद्र मोदी को लेकर बयान दिया। इसके साथ ही कंगना ने चुनावी राजनीति में उतरने की लेकर खुलकर बात की। कंगना रनौत ने कहा कि भगवान कृष्ण की कृपा रही तो वह अगला लोकसभा चुनाव लड़ेंगी। कंगना रनौत आज भगवान कृष्ण के प्रसिद्ध द्वारकाधीश मंदिर में पूजा अर्चना करने के लिए पहुंचे। इस दौरान कंगना ने कहा कि जितनी बार मंदिर तोड़े जाएंगे, इसके बाद करोड़ों अरबों बार हम भगवान का नाम लेंगे। कंगना ने कहा कि नरेंद्र मोदी कोई साधारण मनुष्य नहीं है, वह भगवान के अवतार है, वह देश और दुनिया का कल्याण करने के लिए आए हैं। बैंक डिफॉल्टर्स के लिए हाल ही में देश के सबसे बड़े सरकारी bank State Bank of India ने अनोखी तरकीब निकाली थी। दरअसल एसबीआई ने बैंक डिफॉल्टर्स के घर लोन चुकाने के लिए चॉकलेट ले जाने का ऐलान किया था, जिसके बाद अब सरकारी सेक्टर के एक और यूको बैंक ने दिवाली पर अपनी हर ब्रांच के टॉप दस डिफॉल्टर्स को मिठाई देने की योजना बनाई थी। हालांकि बैंक ने अपनी इस योजना को तुरंत ही वापस ले लिया था। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस से लोकप्रिय हुए योग की तरह अब भारत के मिलेट्स भी दुनिया में धूम मचाने जा रहे हैं। मोटे अनाज यानी मिलेट्स को लेकर दुनिया भर से मिल रहे रिव्यू भी खासे उत्साहित करने वाले हैं। इसे लेकर शुक्रवार को दिल्ली के प्रगति मैदान में वर्ल्ड फूड इंडिया के उद्घाटन समारोह में पहुंचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि भारत का सस्टेनेबल फूड कल्चर हजारों वर्षों की यात्रा का परिणाम है। हमारे पूर्वजों ने आयुर्वेद को जन सामान्य की खाद्य शैली से जोड़ा था। बॉलीवुड सुपरस्टार शाहरुख खान के अंठानवे जन्मदिन के मौके पर टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने भी उनकी पार्टी में शिरकत की। धोनी ने जन्मदिन की पार्टी के दौरान काले रंग का सूट पहना था और नए हेयर स्टाइल में नजर आए। इस कार्यक्रम में उनके साथ तस्वीरें खिंचवाने के लिए बॉलीवुड हस्तियों का हुजूम उमड़ पड़ा।
सोशल मीडिया पर धोनी की कई तस्वीरें वायरल हो रही हैं। यहाँ तक कि गायक मीका सिंह, अभिनेता संजय कपूर और अन्य बी टाउन हस्तियों ने धोनी के साथ तस्वीरें साझा की। एलविश यादव पर जहरीले सांपों की तस्करी करने और गैर कानूनी रूप से पार्टी आयोजित करवाने के आरोप लगे हैं। एलविश ने खुद पर लगे आरोपों को गलत बताया और अब उन्होंने मेनका गांधी के स्टेटमेंट पर अपना जवाब दिया है। एलविश ने एक वीडियो शेयर किया है जिसमें वह एलविश पर आरोप लगा रही हैं। वह मेनका गांधी द्वारा लगाए गए आरोपों से इतना भड़क गए हैं कि एलविश ने यह तक कह दिया है कि माफी मांगने तक को तैयार रहें। मैन्युफैक्चरिंग को सरकार अगले चरण में ले जाना चाहती है और इस काम की जिम्मेदारी नीति आयोग को सौंपी गई है। नीति आयोग फिलहाल उन सेक्टर की पहचान करने में जुट गया है जिनमें भारत को उस सेक्टर का वैश्विक मैन्युफैक्चरिंग हब बनाया जा सकता है। कम से कम बारह सेक्टर की पहचान की जाएगी और इस दिशा में काम भी शुरू हो गया है। बाकी के कई सेक्टर में अभी उत्पादन शुरू होना बाकी है। भारतीय रिजर्व बैंक देश के सभी बैंकों के कामकाजों पर नजर रखती है। जब भी कोई बैंक आरबीआई के नियमों को अनदेखा कर अपनी मनमानी करता है तो केंद्रीय बैंक उस पर जुर्माना लगा सकता है। इस कड़ी में आरबीआई ने Punjab National Bank, Federal Bank, Mercedes Benz Financial Services India Private Limited और कोसामट्टम फाइनेंस लिमिटेड कोट्टायम पर पेनल्टी लगाई है। यह कार्रवाई नियमों का पालन न करने की वजह से लगाई गई है। कनाडा की संसद ने हिंदू फोबिया के खिलाफ पिटीशन को सदन के पटल पर रखे जाने के अगले दिन ही लंदन की विधानसभा में ब्रंट एंड हेडो विधानसभा सीट से विधायक के रूपेश हिरानी ने हिंदू फोबिया के खिलाफ प्रस्ताव पेश किया है। सदन में अपने संबोधन के दौरान हिरानी ने कहा कि इंग्लैंड और वेल्स में आए क्राइम सर्वे के नतीजों के मुताबिक हिंदू धार्मिक रूप से निशाने पर लिए जाने वाला दूसरा सबसे बड़ा समुदाय और हिंदुओं के खिलाफ होने वाले हेट क्राइम की वारदाताओं को पुलिस भी गंभीरता से नहीं लेती। एरोस्पेस प्रमुख बोइंग इंडिया के अध्यक्ष सलील गुप्ते ने शुक्रवार को कहा कि भारत में एयरलाइन क्षेत्र दुनिया की तुलना में तेजी से विकास कर रहा है। पिछले कुछ वर्षों में लगभग 6.97 प्रतिशत की प्रभावशाली वृद्धि दर हुई है। गुप्ते ने इस बात पर जोर दिया कि एयरलाइन उद्योग में वृद्धि जारी रहने की उम्मीद है, क्योंकि यह देश की मजबूत जीडीपी वृद्धि से संबंधित है, जिससे भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया भर के प्रमुख देशों में सबसे मजबूत में से एक बन जाएगी। भारत का एयरलाइन क्षेत्र दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ने वाला एयरलाइन क्षेत्र है। पिछले कुछ वर्षों में इसमें लगभग छह दशमलव नौ सात प्रतिशत की वृद्धि हुई है। भारत में चुनावी माहौल चल रहा है, देश को निवेश की जरूरत है। ऐसे में यूएई अपने दोस्त की मदद के लिए आ सकता है। जी हां, ऐसी खबरें सामने आ रही हैं कि खाड़ी देशों में भारत का सबसे अच्छा दोस्त यूएई यहां बड़ा निवेश कर सकता है। यह निवेश करीब 50 अरब डॉलर यानी 4 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का हो सकता है। यह खबर चीन को परेशान कर सकती है, जो इस समय विदेशी निवेश को तरस रहा है। वहीं दूसरी ओर पाकिस्तान को झटका लग सकता है, क्योंकि पड़ोसी देश खाड़ी देशों के सामने कटोरा लेकर मदद मांगता नजर आ रहा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि महिला अधिकारियों को कर्नल के रूप में लिस्टेड करने से इनकार करने का सेना का दृष्टिकोण मनमाना था। कोर्ट ने शुक्रवार को अधिकारियों को उनकी पदोन्नति के लिए 15 दिनों के अंदर विशेष चयन बोर्ड को फिर से बैठाने का निर्देश दिया। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने महिला अधिकारियों के उचित अधिकारों को समाप्त करने के रवैये की निंदा की। बिहार में शिक्षा व्यवस्था के सेहत सुधारने के लिए शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक शुक्रवार को अचानक गया डायट पहुंच गए, जहां पहुंचते ही वह विद्यालय का निरीक्षण करने लगे और फिर डायट के प्रिंसिपल को बुलाकर उनकी जमकर क्लास लगा दी। उन्होंने प्रिंसिपल से पूछा कि विद्यालय में कमरे और छात्र से ज्यादा तो शौचालय हैं, ऐसा क्यों? प्रिंसिपल ने कहा कि पितृपक्ष मेला के दौरान तीर्थयात्रियों को ठहरने की वहां व्यवस्था की गई थी, उसी दौरान शौचालय का निर्माण कराया गया था। प्रिंसिपल के जवाब पर के के पाठक ने कहा कि पितृपक्ष मेला कब का खत्म हो चुका है, इसलिए इन अतिरिक्त शौचालयों को यहाँ से हटवाइए।
भारत में किसानों के उत्पादों को वैश्विक स्तर पर नई पहचान देने के लिए पीएम मोदी द्वारा शुरू किए गए अभियान वर्ल्ड फूड इंडिया में भारत सरकार की संस्था एपीडा यानी agricultural and process food export development authority भी अपने योगदान में कोई कसर नहीं छोड़ रही है। पीएम मोदी ने शुक्रवार को इसकी शुरुआत की। इस विजन के साथ भारत का छोटा किसान ताकतवर बनकर उभरे। इसी सपने को साकार करने के लिए एपीडा की नायाब पहल है भारतीय किसानों के उत्पाद का भारत में ही एक वैश्विक बाजार का निर्माण करना। वाराणसी में देर रात करीब साढ़े ग्यारह बजे दस से बारह सेकंड तक भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। झटके इतने तेज थे कि लोग अपने घरों से बाहर आ गए। बहुमंजिला इमारतों के बाहर भी अफरा तफरी का माहौल रहा। इसके बाद लोगों ने फोन पर अपने परिचितों का भी हाल जाना। बीएचयू के मौसम वैज्ञानिक प्रोफेसर मनोज श्रीवास्तव ने बताया कि रिक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता छह दशमलव चार दर्ज की गई है। भूकंप का केंद्र नेपाल होने के कारण बिहार और पूर्वांचल में इसका ज्यादा असर रहा। गुरुवार दो नवंबर को भारत ने वनडे वर्ल्ड कप 2023 में श्रीलंका का सामना किया, जिसमें उन्होंने शानदार परफॉर्मेंस किया, जिसके परिणाम स्वरूप उन्हें सेमीफाइनल में जगह मिल गई। हमेशा सपोर्टिव पत्नी रही अनुष्का शर्मा ने अपने पति विराट कोहली और टीम इंडिया की उपलब्धि का जश्न मनाने के लिए अपने इंस्टाग्राम स्टोरीज का सहारा लिया। एक हार्दिक संदेश के साथ उन्होंने लिखा, यह टीम विजय टीम के लिए अपना प्यार और शुभकामनाएं व्यक्त करते हुए। उज्ज्वला रसोई गैस कनेक्शन लेने पर गरीब परिवारों को सरकार ने दीपावली पर्व पर सौगात दी है। इसके तहत पर्व पर लाभार्थियों को मुफ्त सिलेंडर रिफिल कराने की सुविधा दी जाएगी। पहले चरण में मुफ्त रिफिल की सुविधा लाभार्थी नवंबर से दिसंबर महीने के बीच में ले सकेंगे। सरकार की ओर से दीपावली पर दी गई सौगात का लाभ इन गरीब परिवारों को मिल सकेगा। हालांकि सरकार की ओर से सिलेंडर की मुफ्त रिफिल के लिए धनराशि लेने के लिए सरकार की ओर से मानक निर्धारित किया गया है। दुनिया के सबसे बड़े अमीर शख्स एलन मस्क आज अपना पहला एआई प्रोडक्ट लॉन्च करने जा रहे हैं। वहीं उन्होंने इसकी जानकारी बीते शुक्रवार को सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट के जरिए शेयर की थी। इस बाबत मस्क ने लिखा था कि एक्स एआई आज यानी शनिवार को कुछ चुनिंदा लोगों के लिए अपना पहला एआई प्रोडक्ट लॉन्च करेगी। वहीं आज मस्क ने इस एक्स एआई की एक झलक भी दिखाई है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव की तस्वीर बदलने के लिए कांग्रेस को प्रियंका गांधी की जरूरत महसूस हो रही है। ऐसे में पार्टी ने राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को उज्जैन में आम सभा के लिए भेजा जाना तय किया गया है। कांग्रेस के नेता अभी भी इस बात को लेकर असमंजस में है कि प्रियंका गांधी का उज्जैन दौरा होगा या नहीं। इस बार विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच कांटे की टक्कर बताई जा रही है। महाराष्ट्र में जल संपदा विभाग कई पदों पर भर्ती करने जा रहा है। इसमें ग्रुप बी और ग्रुप सी के पद है। इसके लिए आप विभाग की website W R D dot Maharashtra dot G O V dot in पर जाकर चौबीस नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। अलग अलग पदों के लिए अलग अलग योग्यता मांगी गई है। इन पदों के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी उम्र अठारह से अड़तीस साल तक होनी चाहिए। वहीं आरक्षित वर्ग को नियमों के मुताबिक आयु सीमा में छूट दी जाएगी। प्रवर्तन निदेशालय की जांच में सामने आई है कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को महादेव सट्टेबाजी ऐप के प्रमोटर से 508 करोड़ रुपए मिले हैं। हालांकि इस आरोप को भूपेश बघेल ने सिरे से खारिज कर दिया है, लेकिन यह मामला आगे बढ़ता दिखाई दे रहा है। शनिवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने भूपेश बघेल पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि भूपेश बघेल के खिलाफ चौंकाने वाले सबूत मिले हैं। अब स्मृति ईरानी द्वारा भूपेश बघेल पर लगाए गए गंभीर आरोपों पर कांग्रेस ने जवाब दिया है। देश का एक बड़ा बैंक अपने ग्राहकों को झटका दे सकता है। अपनी ब्याज की दरें बढ़ाकर कर्ज ग्राहकों के लिए महंगा कर सकता है। बैंक का नाम है यूको बैंक। ऐसे में अगर आप यूको बैंक के ग्राहक हैं तो ये खबर आपके लिए ही है। हुआ यह है कि क्यू के रिजल्ट बैंक के लिए कुछ खास नहीं रहे हैं। इस Q2 में बैंक का मुनाफा कम हुआ है। ईयर टू ईयर आंकड़ों की बात करें तो बैंकों का पिछले साल 504 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ था, जो अब 402 करोड़ पर आ गया, यानी 20 फीसदी की कमी सीधे तौर पर देखी गई है। हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रेणु गोलू कुमार, गुड़िया कुमारी मौर्य, मोहम्मद फहीम, मोहम्मद नौशद आलम, जितेंद्र ठाकुर, रंजीत कुमार झा, मोहम्मद सकीर हुसैन, सोहराब आलम, नौशद अंसारी, रविशंकर, बाबूलाल मरांडी, सिद्धार्थ कुमार। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप बिहार सरकार की कौन कौन सी योजना का लाभ उठा रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।